नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों, Fukushima Nuclear Power Plant आजकल सुर्खियों में है। Japan का ये जो प्लांट है, इसमें बहुत सारा wastewater जो है radioactive material है, बहुत ज़्यादा वो काफ़ी सालों से इसमें स्टोर हो रहा है और Japan ने अब जो है इसको release करना शुरू कर दिया है। Japan ने अनाउंस किया है कि वो इसको ओशन में release करेगा और इसकी वजह से जो उसके आसपास की जो नेबर कंट्रीज़ हैं, जैसे कि साउथ कोरिया या चाइना, वो इसको लेकर कंसर्न जाहिर कर रहे हैं। तो ये एक बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी चल रही है आज के समय में और जितनी भी जो अदर कंट्रीज़ हैं और मेनली ऐसी कंट्रीज़ जो कि seafood पर डिपेंडेंट हैं, वो इसको लेकर बहुत ज़्यादा चिंतित हैं। डिटेल में बात करेंगे हम इस पूरी कंट्रोवर्सी के बारे में और समझने की कोशिश करेंगे कि ये Fukushima Nuclear Power Plant क्या है और ये पिछले कई सालों से जो है वो न्यूज़ में है। तो UPSC में अगर आप बात करें जीएस में, तो ये जो इन्वायरमेंट का सेक्शन होता है उसमें ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और साथ के साथ साइंस एंड टेक में भी यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले हम बात करते हैं इस न्यूज़ की। देखिए ये क्या है कि Japan ने ना Fukushima जो न्यूक्लियर प्लांट है उसमें बहुत सारा contaminated radioactive material वाला पानी है, स्टोर है और उसको अब वो क्या है कि वो अब release करना शुरू कर रहा है सी में। तो इसकी वजह से क्या होगा, इसकी वजह से जो आसपास की जो नेबर कंट्रीज़ हैं वो इसको लेकर कंसर्न जाहिर कर रही हैं, क्योंकि इससे उनका कहना है कि अगर इस तरह का मटेरियल वो अगर ओशन में डालेंगे तो ओशन के द्वारा जो ऐसी कंट्रीज जो कि मेनली सी, seafood पर डिपेंडेड हैं, उस फूड के ज़रिए वो लोगों में वो चीज़ आ जाएगी और आने वाले समय में ये लोगों के लिए हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा डेंजरस है। बात करें हम इस पावर प्लांट की, तो एक्चुअल में हुआ क्या था, देखिए on April 13, 2021 Japan government announced plan to release over 1 million tons of contaminated water. तो देखिए कितना ज़्यादा पानी है, 1 million tons है contaminated water from the Fukushima nuclear plant into the sea over next 30 years. अब Japan government ने ये नहीं कहा था कि वो एकदम से सारा वाटर release कर देंगे, नहीं, वो अगले 30 सालों में थोड़ा-थोड़ा करके उस वाटर को release करेंगे सी में। अब ये जो है ये आखिर इस, जो ये वाटर है ये इतना कंटेमिनेटेड क्यों है, तो इसका रीज़न ये है कि जो ये wastewater है ये 2011 में एक earthquake आया था जप, Japan के में। उसमें क्या हुआ क्या था कि उस earthquake की वजह से जो tsunami आई थी, उस tsunami की वजह से Fukushima Daiichi जो न्यूक्लियर प्लांट है वो पूरी तरीके से तबाह हो गया था और इसकी वजह से जो वहाँ पे पानी स्टोर किया जाता है जनरली, ताकि जो रिएक्टर्स होते हैं उनको कूल किया जा सके, और इसके अलावा जो इलेक्ट्रिसिटी जब प्रोड्यूस होती है तो उसमें एज अ स्टीम भी वाटर यूज़ होता है। तो उस दौरान क्या होता है कि जो radioactive materials होता है वो बहुत ज़्यादा उस पानी में मिक्स हो जाता है और वो जो वाटर होता है वो कंटेमिनेटेड हो जाता है। तो अब क्या है, तो लगभग पिछले दसों साल से क्या है कि उस wastewater को Japan है वो release कर रहा है। उसका रीज़न ये है कि देखिए वो जो रिएक्टर्स हैं वो तो तबाह हो गए, लेकिन उसमें जो फ्यूल यूज़ होता है यूरेनियम 235 जो फ्यू, फ्यूल होता है, जो कि मेनली जो न्यूक्लियर एनर्जी होती है उसको बनाने में यूज़ होता है। तो वो अभी भी क्या है कि वहाँ पे radioactive जो वेस्ट है वो क्रिएट कर रहा है। अब Japan क्या है कि वो सारा जो वाटर है वो उसको रिलीज़ नहीं कर सकता एकदम से, और उसकी प्रॉब्लम ये है कि उस रिएक्टर में जो अभी भी फ्यूल है उसको कूल करने के लिए उसको वाटर जो है स्टोर करना पड़ रहा है, और उसकी वजह से क्या है कि वो जो वेस्ट मटेरियल है वो धीरे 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 क्या बढ़ता ही जा रहा है, क्योंकि क्या है कि जो ये वाटर होता है ये टाइम टू टाइम इसको चेंज भी करना पड़ता है। तो इसकी वजह से क्या है कि वहाँ पे स्टोरेज प्रॉब्लम हो रही है, और इस वजह से क्या है कि Japan ने कहा है कि अब हम इसको और ज़्यादा नहीं रख सकते, क्योंकि एक तो कॉस्ट इसकी बढ़ रही है और दूसरा जो स्टोरेज हो रहा है इतना ज़्यादा, तो एरिया काफ़ी ज़्यादा वो कवर करता जा रहा है। तो इसकी वजह से Japan ने कहा है कि अब हम इस वाटर को बिल्कुल पहले इसको अच्छे से ट्रीट करेंगे, बिल्कुल इसको हम कोशिश करेंगे कि जितना हम इसको क्लीन कर सके उतना क्लीन करके हम इसको ओशन में रिलीज़ करेंगे। आप देख सकते हैं ये Fukushima जो nuclear power plant है ये वो है, और जब 2011 में जो tsunami आई थी उस दौरान ये पूरी तरीके से तबाह हो गया था। अब आप ये तस, तस्वीर में देख सकते हैं Japan का मैप है, और उसमें जो ये आपको तस्वीर में जो ये आ, ये जो एरिया नज़र आ रहा है ये वाला, ये है Fukushima Daiichi. आप देख सकते हैं ये Fukushima Daiichi है। और आप देखेंगे जनरली कि जो रिएक्टर है ये ओशन के किनारे है, और जनरली क्या होता है कि जो रिएक्टर जो होते हैं ना न्यूक्लियर रिएक्टर्स, ये जनरली हमें किसी ऐसे वाटर सोर्स के किनारे ही मिलेंगे। उसका रीज़न ये होता है कि इन रिएक्टर्स में ना कंटिन्यू वाटर की सप्लाई करनी पड़ती है। अब कंटिन्यू वाटर की सप्लाई के लिए क्या होता है कि अगर हम ऐसे प्लांट्स को किसी रिवर ओशन के किनारे अगर लगाएंगे तो वाटर जो सप्लाई है वो बनी रहेगी। तो जनरली इसलिए इसको यहाँ पे लगाया जाता है। तो अब आप देखेंगे तो ये जो है, अब ये जब tsunami आई तो ये पूरा जो ओशन का जो ये पानी है, tsunami का पानी है, ये इस तरफ इसने इस पूरे जो ये Fukushima जो Daiichi जो ये nuclear power plant है इसको तबाह कर दिया। अब इसकी वजह से क्या हुआ, इसकी वजह से जो रिएक्टर थे वो तो तबाह हो गए, लेकिन जो फ्यूल था जो कि जिसकी वजह से जो रिएक्टर जो न्यूक्लियर एनर्जी बनती थी वो उसकी वजह से जो है अभी भी radioactive waste material जो है वो अभी भी पड़ा हुआ है। देखिए इस यहाँ पे आपको ये ज़रूर थोड़ा समझ लेना चाहिए कि आखिर जो न्यूक्लियर एनर्जी होती है वो कैसे बनती है। जैसा कि आपको पता होगा कि कुछ मटेरियल होते हैं जो radioactive होते हैं, जैसे कि यूरेनियम 235, ये radioactive material होते हैं। अब इनमें क्या होता है, इसमें जो एटम्स होते हैं ये आपस में ही फ्यूज़न के द्वारा और क्या होते हैं कि ब्रेकडाउन होते रहते हैं, और इसकी वजह से क्या होता है जो एनर्जी होती है वो बहुत ज़्यादा रिलीज़ होती है। अब nuclear power plant में क्या होता है कि जनरली इस प्रोसेस को कंट्रोल वे में किया जाता है, इस फ्यूज़न के प्रोसेस को। क्यों? क्योंकि क्या होगा कि उसको कंट्रोल वे में नहीं करेंगे तो ये बहुत तेज़ी से हो सकता है और एक्सप्लोजन भी हो सकता है। तो nuclear power plant में क्या होता है कि बहुत ज़्यादा वाटर स्टोर किया जाता है और इसी प्रोसेस के थ्रू जो वाटर होता है उसको गर्म किया जाता है, स्टीम बनाई जाती है और उस स्टीम की मदद से टरबाइन को चलाया जाता है और इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की जाती है। एक सिंपल सा तरीका होता है nuclear power plant में एनर्जी को प्रोड्यूस करने का, ठीक है। I hope आपको बेसिक चीज़ तो पता होनी चाहिए। तो इस तरीके से ये काम करता है।
चलिए अब हम बात करते हैं वापस से इसी Fukushima के बारे में। तो इसमें क्या है कि इसमें वाटर को आखिर ट्रीट कैसे किया जा रहा है। तो इसमें आप देखेंगे कि जो ये वाटर है ना, ये टोक्यो की एक कंपनी है, Tokyo electric power company TEPCO, ये इसको मैनेज कर रही है और ये बहुत सारे तरीक़ों से इनको प्रोसेस भी कर रही है। तो वाटर को पहले अच्छे से ट्रीट किया जा रहा है, मल्टीपल टेक्निक्स यूज़ की जा रहे हैं, जिसमें से एक है, आपको ये ध्यान में रखना है, जो Japan इस चीज़ के लिए जो यूज़ कर रहा है वाटर को प्रोसेस क्लीन करने के लिए, वो है advance liquid process processing system, यानी कि ए एल पी एस। इसका यूज़ करके वो क्या कर रहे हैं, इस जो वाटर है, जो contaminated water, उसको क्लीन करने की कोशिश। तो ये जो टेक्निक है एडवांस लिक्विड प्रोसेसिंग सिस्टम, इसका यूज़ करके ये इस वाटर को क्लीन करने की कोशिश करते हैं। इस प्रोसेस के थ्रू लगभग 62 टाइप्स का जो radioactive material जो उसमें मिक्स होता है वाटर में, उसको अलग कर दिया जाता है, लेकिन फिर भी कुछ मटेरियल होते हैं जो कि अलग नहीं हो पाते, जैसे कि ट्राइटियम। ये ट्राइटियम एक ऐसा मटेरियल है जो कि ये भी एक radioactive material है, लेकिन ये इससे अलग नहीं हो पाता है। हालांकि जो टेपको है, जो इन्होंने ये कहा है कि हम जो है इस वाटर को रिलीज़ कर रहे हैं, लेकिन उससे पहले हम ये इंश्योर कर रहे हैं कि जो ट्राइटियम है उसकी जो लिमिट जो तय की गई है इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के द्वारा उतनी ही रहे और उसी को ध्यान में रख के हम उसको ओशन में रिलीज़ कर रहे हैं। साथ ही साथ उनका ये भी कहना है कि ये जो ट्राइटियम होता है ये ज़्यादा ज़्यादा हार्मफुल नहीं होता है, है ना, अगर हम इसको सर्टेन लिमिट तक रखते हैं। अब इसकी वजह से क्या हुआ है, इसकी वजह से Seoul, साउथ कोरिया का जो कंट्री है, वहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट हो रहा है इस चीज़ को लेकर के। क्यों? कि मेनली जो ये कंट्रीज़ हैं ये किस पर डिपेंडेड है, seafood पर डिपेंडेड है। तो साउथ कोरिया ने तो पहले भी क्या है कि इसको बैन कर रखा है। जो जैसे ही Japan ने अनाउंस किया था कि हम भाई इसको रिलीज़ करेंगे, उन्होंने क्या किया था, उन्होंने ये seafood वगैरह बैन कर दिए थे जो जप Japan से यहाँ पे इंपोर्ट किए जाते थे। इसके अलावा Chinese government है, इन्होंने भी बैन कर दिया seafood. और अभी रिसेंट में क्या होता है कि जो Japan के प्राइम मिनिस्टर थे फूमियो किशिदानंद, ये और जो साउथ कोरियन प्रेसिडेंट थे योंग सुक योल, इन्होंने अभी क्या किया कि पब्लिकली ये दिखाने के लिए कि भाई हाँ ये जो contaminated water जो रिलीज़ किया जा रहा है इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, उन्होंने पब्लिकली सबके सामने जो seafood होता है वो खा के दिखाया। इससे क्या हुआ, इससे लोगों में एक विश्वास पैदा हुआ कि हाँ भाई इसमें ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हालांकि अभी भी जो ये साउथ कोरिया है इसने अभी भी इसको बैन रख रखा है, 2011 में ही बैन कर दिया था और तब से अभी तक बैन ही है, ठीक है। चलिए अब आगे क्या होगा, आगे Japan क्या करेगा। जैसा कि हमने देखा Japan ने रिलीज़ करना स्टार्ट कर दिया इस वाटर को ओशन में, और Japan जो है अगले 30 सालों में क्या करेगा, इस पूरे प्रोसेस को कंप्लीट करेगा। और उससे पहले वो इंश्योर करेगा कि वो जितने भी जो पैरामीटर्स होते हैं कि भाई वाटर का जो एक जो उसमें लेवल, जो जितने भी एलिमेंट्स होते हैं उनका कितना एक लेवल होना चाहिए, उन सबको इंश्योर करके ही वो उसमें रिलीज़ करेगा, ऐसा उनका कहना है। साथ के साथ वो मॉनिटर भी करता रहेगा कि सी वाटर में कितना रेडिएशन हो रहा है, ये सारी चीज़ें, ठीक है। गवर्नमेंट ने इसके अलावा 80 बिलियन येन भी रखा है उन लोगों के लिए जो जिस जिनका बिजनेस इस वजह से चला जाएगा, फिशर्स वगैरह हैं। क्योंकि आप देखेंगे कि जब आसपास की लोग ही seafood बैन कर देंगे तो कौन खरीदेगा, कोई नहीं खरीदेगा। इससे जो वहाँ की जो फिशर इंडस्ट्री है वो इम्पैक्ट होगी। तो ऐसे लोगों को सपोर्ट करने के लिए 80 बिलियन येन का जो है ये कंपनसेट करने के लिए कह रहे हैं। इसके अलावा गवर्नमेंट जो है वो अपना वापस से जो इनकी न्यूक्लियर पावर प्लांट इंडस्ट्री है उसको रिवाइव करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो 2011 का जब earthquake आया था तो उससे पहले लगभग 30% जो इलेक्ट्रिसिटी नीड थी Japan की वो अकेले सिर्फ और सिर्फ इस रिएक्टर से ही होती थी। लेकिन अब क्या है, अब सिर्फ 10% जो है वो Japan अपनी जो इलेक्ट्रिसिटी नीड है वो कंप्लीट कर पाता है इससे, न्यूक्लियर रिएक्टर से। तो इसलिए अब क्या है कि वापस से कोशिश करेगा Japan कि हम वापस इस न्यूक्लियर पावर प्लांट इंडस्ट्री को वापस से हम रिवाइव करें। अब हम देखते हैं इसके हैजार्ड्स क्या हो सकते हैं, इसके मतलब नुकसान क्या हो सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट तो जो हेल्थ इशू होगा वो हमने देखा, क्योंकि देखिए इसमें जो ट्राइटियम का जो लेवल है ना वो एज इट इज़ है, एज इट इज़ तो नहीं मतलब कम है, लेकिन वो ट्राइटियम को रिमूव नहीं किया जा सकता है। तो अब क्या होगा कि जो ट्राइटियम होता है ना, ये जनरली क्या होता है, जो क्रिएचर्स होते हैं, जो एनिमल्स सी क्रिएचर्स होते हैं, वो उसको एब्जॉर्ब कर लेंगे। अब जैसे वो एब्जॉर्ब करेंगे, ये क्या होगा, ये हमारी बॉडी, पूरी बॉडी में फैल जाएगा। कैसे फैलेगा, अपनी, हमारी तो नहीं, पहले उनकी बॉडीज़ में फैल जाएगा। किसके थ्रू, ब्लड्स के थ्रू। ब्लड्स क्या होते हैं, ब्लड सर्कुलेट होते हैं ना, तो ब्लड से होते हुए पूरी बॉडी में फैल जाएगा। अब उसको मान लीजिए कोई खाएगा, कोई ह्यूमन बीइंग खाएगा, तो इनकी बॉडी में ट्रांसफ़र हो जाएगा। अब इससे होगा क्या, इससे जनरली ये ज़्यादा इम्पैक्ट हमारी बॉडी को नहीं करता, लेकिन जो प्लेसेंटा होता है, प्लेसेंटा आई होप आपको पता होगा, जैसे कि जब वो जो प्रेग्नेंट वुमेन हो, होती है, कंसीव करती है बेबी, तो उस दौरान क्या होता है कि एक बेबी को कवर करने के लिए एक, एक वॉल सी क्रिएट होती है जिसको हम प्लेसेंटा कहते हैं। तो ये प्लेसेंटा को पास कर सकता है ट्राइट्री, जो ये, ये ट्राइटियम है। और इसकी वजह से क्या होगा, जो मेनली जो प्रेग्नेंट वुमेन होगी, जब इसको इन डाइजेस्ट करेंगी, इंजेस्ट करेंगी, तो ये क्या हो सकता है कि बेबीज़ में डेवलपमेंटल इफेक्ट कुछ क्रिएट कर सकता है। तो एक इंपॉर्टेंट हैजार्ड इसका है। तो देखते हैं आगे Japan इसको लेकर क्या करता है और बाकी जो इंटरनेशनल एजेंसीज हैं वो उसको लेकर कैसे रिएक्ट करती हैं। साथ के साथ चाइना स्ट्रांगली क्योंकि उसको कंडेम भी कर रहा है और रिएक्ट भी कर रहा है, साथ के साथ जो साउथ कोरिया है वहाँ के लोग भी बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट कर रहे हैं। अब देखते हैं आने वाले समय में Japan क्या करता है इस चीज़ को लेकर, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा बड़ा एक इन्वायरमेंटल इश्यूज़ है और क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इस वीडियो में दोस्तों हम इतना ही रखेंगे। आई होप वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आई तो ज़रूर लाइक करिएगा। मिलेंगे दोस्तों अगली वीडियो में, इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।